जब हम ये सोचते हैं कि मुझे वो चाहिए और मुझे मिल सकता है, मुझे वो चीज चाहिए और मुझे मिल सकता है, तो वो एक क्लियर प्लेस से आ रहा है। फिर भी कुछ ना कुछ उस पर रोड ब्लॉक्स होंगे जो इजीली हम पार कर लेते हैं, समय के साथ पार हो जाते हैं, कुछ नेचुरली डिसॉल्व हो जाते हैं। जैसे जैसे हम अच्छी फीलिंग्स अपने अंदर हम कल्टीवेट करते हैं तो बहुत सारी छोटी मोटी रोड ब्लॉक्स हट जाती हैं। ये सारी स्थितियां भी हैं। पर अगर मुझे वो चीज चाहिए पर मुझे नहीं मिल सकता, अगर ये फीलिंग स्ट्रांग है तो फिर बहुत सारे रोड ब्लॉक्स रेडी हो गए। थोड़े से रोड ब्लॉक्स हैं तो हम थोड़ी बहुत कोशिशें करके उनको ठीक करके आगे बढ़ जाएंगे, अपने आप ही समय के साथ कई चीजें हो जाती हैं। पर अगर वो वास्तव में काफी बड़े रोड ब्लॉक्स हैं, जिसको हम कह रहे हैं नेगेटिविटी बहुत ज्यादा बढ़ गई अंदर, तो वो इमोशनल बॉडी पर जो इम्प्रेशंस हैं वो नेगेटिव बहुत सारे हैं और लाइफ में आपने इतना सारा बैड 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 स्वयं के बारे में भी, दूसरों से रिलेटेड भी, फैमिली सिचुएशंस में भी, न्यूज़पेपर और टीवी वगैरह, ये सारों से सारा जो इन्फॉर्मेशन जाता है, दिन भर हम बैड फील करते हैं, क्या हो रहा है दुनिया में, कोई शांति नहीं है, ये वो दुनिया भर की जो चीजें हैं, इन बैड फीलिंग्स प्लस हमारी खुद के बारे में, क्योंकि वो अलाइनमेंट तो है ही नहीं कि मैं और मुझे वो चीज चाहिए, हम लाइन पे हैं, मुझे वो मैं मुझे वो चीज चाहिए और मुझे मिल सकता है, ये जगह नहीं है, इसलिए हम अलाइनमेंट से बाहर हो गए। नल तो चल रहा है पर बोतल थोड़ी साइड में आ गई, तो अब क्या हुआ, थोड़े से रोड ब्लॉक्स रहे तो फिर थोड़ा बहुत पानी तो वहां जाएगा अंदर, काफी सारा जाएगा, बल्कि थोड़ा बहुत बाहर गिर जाएगा एंड उसको फिर भी करेक्ट किया जा सकता है। पर अगर बहुत ज्यादा अलाइनमेंट से बाहर है, बहुत सारी नेगेटिव थॉट्स है, बहुत सारे नेगेटिव बातें हैं अंदर, तो फिर वो कोई बड़ी सिचुएशन बन के सामने खड़ी हो जाती है जिसको कि देख के लगता है कि इस ये पार नहीं हो पाएगा। पर कोई भी सिचुएशन हो, कैसी भी सिचुएशन हो, कि आज जो भी सिचुएशन है बाहर, उस सिचुएशन को आप अपने से बड़ा न समझें। कैसी भी सिचुएशन हो, वो सिचुएशन आपसे बड़ा नहीं है। फर्स्ट कंडीशन है अलाइनमेंट का। मैं अलाइनमेंट में आने को तैयार हूं का मेजर अंडरस्टैंडिंग, वो सिचुएशन जो आज इतनी दुखदाई है, अगर वो बीमारी है तो बीमारी, अगर वो फेल्ड बिजनेस है तो फेल्ड बिजनेस, अगर वो जॉब है जो नहीं मिल रही तो वो वो एक आ, शादी जो टूटने के कगार पर है, वो कुछ भी सिचुएशन हो बाहर, वो सिचुएशन आपसे बढ़कर नहीं है।